नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दो चीज़ों को लेकर बात करेंगे। तो फर्स्ट हिस्से में जैसे ना आपने थंबनेल में देखा है, मैं एक चैनल को, एक लो इंसान को एक्सपोज करने वाला हूँ, वो देखिए आप। और दूसरे हिस्से में जिसका टाइमलाइन यहाँ पे मैं दे दूँगा, वहाँ पे कुछ दिनों से आते हुए एक चर्चे के बारे में हम बात करेंगे। आ, मेरे कुछ कुछ व्यूअर्स उसके बारे में पूछ रहे हैं तो उसको हम एड्रेस करेंगे। तो सेकंड पार्ट मैंडेटरी नहीं है देखना, अगर आप वीडियो देखने आए हैं तो वो फर्स्ट पार्ट के लिए। सेकंड पार्ट मैं डाला हूँ अपने व्यूअर्स के लिए, उनके सेटिस्फैक्शन के लिए, कुछ चीज़ों का जवाब देने के लिए। तो अगर चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। पहले बात करते हैं जो मैंने इस वीडियो का टाइटल डाला है, exposing ये चैनल। इसका कारण यह है कि मैं सोचता हूँ कोई भी चीज़ को पॉजिटिव एंगल से देखा जाना चाहिए। तो एक्सपोज जो वर्ड होता है उसको वैसे हम सुनने में तो लगता है कि हम किसी चीज़ को अनकवर कर रहे हैं, मिस्ट्री को रिवील कर रहे हैं जो कि बहुत ख़राब है, डार्क साइड ऐसा कुछ है। पर उसका एक्चुअल मीनिंग, जो फर्स्ट मीनिंग आपको दिखेगा या फिर जो हम देखते नहीं है, ओवरलुक करते हैं, वो है किसी भी चीज़ को, किसी भी ट्रूथ को अनकवर करना। तो मैं उस एंगल से इस वीडियो का नाम दिया हूँ। तो यहाँ पे अगर आप सोच के आए हैं किसी के बारे में मैं गलत बोलूँगा, वो नहीं है। और ये पहले ही बता रहा हूँ क्योंकि आगे जाके आप डिसअपॉइंट हो सकते हैं। तो इसका हिस्ट्री क्या है, क्यों इस चैनल के बारे में हम बात कर रहे हैं? क्योंकि मेरे चैनल में जब से मैंने पर्टिकुलर एक साम को लेके बात करना चालू किया कि मैं उसका लैब रिपोर्ट बनाऊंगा, वो फेक है कि सही है उसके बारे में बात करूंगा, तो मुझे बहुत सारे क्वेश्चन आने लगे कि भैया ये साम के बारे में बताइए, उसके बारे में बताइए, इसका डोजेज क्या है वगैरह वगैरह। तो मैंने जैसे पहले भी कहा है कि ये चैनल में मैं जनरल सप्लीमेंट के बारे में बात करता हूँ, लैब रिपोर्ट्स के बारे में बात करता हूँ, कंपनी को लाता हूँ, लाने का कोशिश करता हूँ एक प्लेटफॉर्म में ताकि ट्रांसपेरेंसी बने रहे। पर मैं anabolics या फिर साम्स उसके ऊपर जो enhancement drugs होते हैं उसके ऊपर सीरीज़ में वीडियो नहीं बनाता। एक दो शायद बनाऊंगा, वो भी पर्पस ड्रिवन जैसे आपको मालूम है, पर कंटिन्यूसली नहीं बनाऊंगा। पर मैं देखा डिमांड इसका बहुत सारा है, फिर जाके मैं देखा कि इसका सोल्यूशन क्या कर सकते हैं। तो तब मुझे लगा कि मैं अगर आपको एक ऐसे चैनल की तरफ डायरेक्ट कर दूं जिस चैनल पे जाके आपको सारे आंसर्स मिल सकते हैं, तो मैं वो करने का कोशिश किया। तो मैं जब ये ढूंढ रहा था, मेरे पास कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट थे। फर्स्ट चीज़ था कि उस चैनल को जो चला रहे हैं, जो creator हैं, उनको या तो उसमें बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए, उस फील्ड से होना चाहिए, फिर वो कोई वीडियो बनाने से पहले उसके ऊपर अच्छा खासा रिसर्च करके बैकिंग डॉक्यूमेंट दिखा के फिर जाके अपना स्टेटमेंट्स रख रहे हों।
दूसरा जो क्राइटेरिया था वो था कि कोई मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन या क्राउड को मिसडायरेक्शन करने वाला कोई creator ना हो। और थर्ड जो सबसे इम्पोर्टेंट मेरे लिए था वो है कि उनका वैल्यू अपने सही जगह पे हो, क्योंकि मेरे लिए वैल्यूज़, अपना जो एक इंसान का वैल्यू सिस्टम होता है उसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। और एक चौथा पॉइंट भी था पर वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं था, पर वो भी इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि ये विजुअल मीडिया है कि उनका प्रोडक्शन कॉस्ट कैसा है, मतलब उनका वीडियो और ऑडियो उसके साथ साथ कैप्शंस वगैरह कितना अच्छा आ रहा है, वो अपने प्रोडक्शन में कितना एफर्ट दे रहे हैं। तो ये सब करके जब मैं देख रहा था तो देख रहा था मेरे सामने बहुत सारे चॉइसेस थे और मैं आपको उनके बारे में बता रहा हूँ। तो आपके मालूम पड़े कि मैं वो सब चॉइस ना लेके इनके चैनल के बारे में क्यों बात किया। तो फर्स्ट देखिए, मेरे पास जो चैनल्स मैं ज़्यादातर देखता हूँ अपने फिटनेस कम्युनिटी में, वैसे में आपका नवजोत जी का चैनल हो गया, अनुज जी का चैनल हो गया, ये चैनल्स मैं देखता हूँ। तो ये fitness, lifestyle, healthy living, well mindset, इनके ऊपर मेनली वीडियो बनाते हैं। तो ये कभी-कभी उस पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर वीडियो बनाते हैं, जैसे anabolics हो गया, साम्स हो गया, उनके ऊपर, पर ऐसा नहीं कि ये कंटिन्यूअली बनाते हैं। इनके वैल्यूज़, इनके production cost, everything is on spot. ये इन्फॉर्मेशन बहुत स्टडीज़ के बाद देते हैं, इनका क्रेडिबिलिटी है वो देने का, पर ये उसी डायरेक्शन में नहीं बनाते हैं हमेशा। दूसरा जो मैंने देखा, जैसे आ, कुछ चैनल्स हैं जैसे डॉक्टर एजुकेशन की तरह चैनल, जो कि बहुत ही बढ़िया चैनल है और हम लोगों को फॉलो करना चाहिए वैसा चैनल, क्योंकि वहाँ से हमें ना ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलता है। पर सेम चीज़ वहाँ पे भी उनका जो होता है, उनका फील्ड बहुत डाइवर्स होता है, वो बस एक चीज़ को लेके नहीं बात करते, बहुत सारे चीज़ों को लेके बात करते हैं और उनके ऊपर साइंटिफिक या अपने एक डॉक्टर का पर्सपेक्टिव हमेशा देते हैं। और तीसरे टाइप का जो चैनल है वो ऑफ कोर्स मैं कभी भी इंक्लूड नहीं करूँगा, वो है कि जो लोग बस आके ये एडवांस बॉडी बिल्डर के लिए होता है, बच्चे इसके तरफ ना देखो, और फिर जाके बेसिकली बैक एंड में वो सबको सेल करते हैं। और ये थोड़ा नेगेटिव साइकोलॉजी प्ले कर जाते हैं, मतलब कोई भी बच्चा खुद को एडवांस ही सोचता है। तो ऐसे चैनल जिनके वैल्यूज़ एकदम अपने जगह पे नहीं है, उनको तो मैं कभी भी रिकमेंड नहीं कर सकता। तो ये सब देखने के बाद मुझे ये लगा कोई ऐसा चैनल चाहिए जो कि क्या है, इसी पर्टिकुलर फील्ड में वीडियो बनाता जाता हो कंटिन्यूसली, और उनका वैल्यू सिस्टम सही जगह पे हो, वो मिसगाइड ना करता हो और उनका क्रेडेंशियल्स हो ये बनाने के। तब जाके मैं house of anabolics channel देखा जो Mr. Riyaz Khan चलाते हैं, वो creator है इस चैनल का। तो अगर आप देखें, मेरा जो लीस्ट इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया था कि उनका प्रोडक्शन कॉस्ट बहुत ठीक है, वो वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी बहुत सही होता है, उनका कैप्शंस भी आते हैं सारे चीज़ों का। अभी आके हैं उनका जो वो बताते हैं उसका बैकग्राउंड ऑफ नॉलेज क्या है, वो कौन से फील्ड से हैं। तो मैंने जब इनसे, मैंने एक्चुअली उनसे बात किया इस वीडियो बनाने से पहले, क्योंकि हमेशा परमिशन लेना चाहिए किसी के बारे में वीडियो बनाने के लिए, स्पेसिफिकली किसी के बारे में बनाने के लिए।
तो आ, मुझे मालूम पड़ा कि देखिए वो बायोमेडिकल बैकग्राउंड से हैं, वो जेनेटिक्स, जेनोमिक्स इसमें स्पेशलाइजेशन किए हैं और वो डेटा साइंस में भी इंटरेस्ट रखते हैं। तो दो चीज़ें हुआ, जब हम बात किए तो हम बहुत सिमिलर फील्ड में बात कर पाए, जो कि बहुत अच्छा लगा हमें। दूसरा चीज़, ये सब ये नॉलेज होने के साथ साथ उनका वैल्यू सिस्टम सही जगह पे है, इसलिए वो अपने वीडियो में नॉलेज बहुत सही तरह से देते हैं। इसका मतलब ये है कि मान के चलते कोई भी उनका वीडियो आप उठाओ तो उठा के देखो, जैसे कि टी थ्री हार्मोन के बारे में उन्होंने वीडियो बनाया है कि बहुत लोग वेट लॉस के लिए यूज़ करते हैं। तो कुछ लोग जैसे आपको उसके बारे में बताएंगे कि ये हुआ, साइड इफ़ेक्ट नहीं है, अगर है भी रिवर्सिबल है, पर इनके वीडियो अगर आप देखेंगे ये आपको एक तो ये बताएंगे ये काम करता कैसे है, मतलब पूरा शुरू से एंड तक कैसे काम करता है एक पर्टिकुलर चीज़। और दूसरा चीज़ ये आपको सही में बताएंगे जिससे लोगों के मन में सही इंफॉर्मेशन आए। मतलब क्या है, अगर किसी को लगे कि नहीं भाई ये बता रहे हैं कि इसमें परमानेंट डैमेज हो सकता है, अनरिकवरेबल डैमेज हो सकता है बॉडी में, जिसे आप रिकवर नहीं भी कर सकते हो, ये भाई साहब वो बताते हैं, ऐसा नहीं कि उसका हाइड करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था। ये और भी एक है, मतलब इनका वीडियो मैं देखा हूँ जिसमें हमारा माइंडसेट थोड़ा बहुत मिल गया कि मैं भी बहुत स्केप्टिकल हूँ साम्स के बारे में <laughs> क्योंकि जैसे उसका एडवर्टाइज़ किया जाता है और जितना उनका बैकिंग रिसर्च पेपर है, हमेशा वन टू वन मैच नहीं करता। आप ज़रूर जाके इनका रैड 140 का वीडियो देखिएगा, जिसमें ये बहुत <laughs> सही तरह से दिखा रहे हैं कि हम जो देख रहे हैं, जो फिर लोग बोल रहे हैं कि रैड 140 लेके इतना सा हमें वेट गेन हुआ, उतना हुआ, इतना मसल मास गेन हुआ, इसके पीछे उतना बैकिंग साइंस नहीं है। तो ये क्यों नहीं है, ये उनका वीडियो ही देखिए, बहुत सही तरह से एक्सप्लेन किया उन्होंने। पर ये सारे चीज़ें देख के मैंने मैंने एक्चुअली जैसे नेटफ्लिक्स में मूवी देखते हैं ना, मैंने उनका बहुत सारा वीडियो एक के बाद एक देखा और उसी में आपको पता चलता है कि अगर आप एक वीडियो किसी का देखेंगे ना, तो हो सकता है आप एक पर्टिकुलर वे में वीडियो देखें, आप बहुत सारे देखेंगे तब आपको मालूम पड़ता है नहीं ये चैनल आपको पसंद आ रहा है कि नहीं, आप उसको सब्सक्राइब करना चाहते हैं कि नहीं, कि वगैरह चीज़ें आपको दिमाग में आता है। तो मैं जब ढूंढ रहा तो मैं देख के बहुत मुझे लगा मतलब इतना सही चैनल है, पर ना तो रिकमेंडेशन में मुझे कभी आया और मैं ना ही इसका इतना ज़्यादा मतलब सबके मुंह में मैं सुनता हूँ इस चैनल के बारे में। तब जाके मुझे लगा कि नहीं इस चैनल ये मतलब ऐसा नहीं कि मेरे क्राइटेरिया में फ़िट हो रहा है तभी जाके ये बहुत बढ़िया चैनल है। मैं कोई जज नहीं हूँ यहाँ पे। मैं जब रिकमेंड कर रहा हूँ कोई चैनल या फिर मैं आपको बता रहा हूँ ये चैनल मुझे अच्छा लग रहा है, तो मुझे अपने तरफ से क्लियर होना है कि मैं कुछ ऐसा चीज़ तो नहीं कर रहा हूँ जो कि गलत है। तो इसीलिए मैंने बहुत सारा चीज़ देख के फिर लगा कि आपको बताऊं कि आप ज़रूर जाके रियाज जी का चैनल देखिए। और जब ये वीडियो आएगा, मेरे ख्याल से मैं उनको बता भी दिया होऊंगा कि आप खुद भी देख लीजिए रियाज जी आपका चैनल, मैं जो वीडियो बनाया हूँ आपके चैनल के ऊपर। तो एक चीज़ ज़रूर कीजिए, मैं उनसे जब <laughs> बात किया था मुझे मालूम पड़ा ये कि बहुत लोग ना मिस मिस इंटरप्रेट करते हैं। जैसे मैंने भी जब साम्स का वीडियो शुरू में बनाया, कि मैं एक्चुअली बनाना चाहता हूँ ये बोलने के लिए कि फेक सार्म्स इंडिया में मिल रहा है और आप कैसे उसको डिटेक्ट करेंगे, लैब रिपोर्ट में बनाया, ये सब के अभी वो वीडियो आएगा। उसी तरह से इनका गोल को थोड़ा समझिए, ये इन्फॉर्मेशन देना है, सही इन्फॉर्मेशन देना है। ये कोई स्टैक नहीं बनाता है जितना मुझे मालूम है बात की, और ये बहुत डिस्टर्बिंग होता है, मतलब कोई नहीं बनाता है और आप उनको फ़ोन करके या फिर आप उनको मेल करके उनके कमेंट बॉक्स में भर दोगे मेरा स्टैक बना दो स्टैक, प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। अगर आप ये वीडियो देख के वहाँ जा रहे हैं तो इन्फॉर्मेशन के लिए जाइए। और एक चीज़ बहुत लोगों के मन में आ सकता है कि मैं अचानक से ऐसा चैनल को क्यों बता रहा हूँ जो anabolics या स्टेरॉइड्स या सार्म्स के ऊपर बात कर रहे हैं, क्योंकि मेरा खुद का सोच है ये कि हमारे समाज में बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको लेके हम ओपनली बात नहीं करते हैं, और वो है बहुत चीज़ों का जड़, बहुत प्रॉब्लम का जड़। क्योंकि अगर आप ओपनली बात नहीं करेंगे, जो अगर एक्चुअल जो जो लोगों को मालूम है वो अगर ओपनली बात नहीं करेंगे ना, तो जो लोग थोड़ा काउंटर फिट है, जिनका मोटिव थोड़ा डिफरेंट है, जिनका वैल्यूज़ अपनी जगह पे नहीं है, वो आके आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इसलिए बात होना चाहिए, ऑफ कोर्स बात होना चाहिए, सारे चीज़ों को लेकर बात होना चाहिए, सही तरह से होना चाहिए। इसीलिए मैंने ये चैनल आपके लिए रिकमेंड किया है। अगर आप जो भी <laughs> एक्चुअली इस चैनल में आए थे वो सार्म्स वीडियो देख के कि आपको सार्म्स anabolics इसके बारे में थोड़ा मालूम करना है, ज़रूर चेक कीजिए House of Anabolics को, क्योंकि मुझे लगता है one of the very underrated channel है और इनको बहुत अच्छा फोकस मिलना चाहिए, क्योंकि बहुत बहुत बढ़िया कंटेंट है ऑलरेडी इनके चैनल में। और मैं जब उनसे बात किया तो उनके आगे के जो कॉन्सेप्ट्स है, जो चीज़ें वो लाना चाहते हैं दर्शकों के लिए और एज ए होल कंज्यूमर्स के लिए बहुत अच्छा है, तो आप ज़रूर जाके चेक कीजिएगा। अभी आते हैं वीडियो के सेकंड हिस्से में, जहाँ पे मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप अगर देखना चाहते हैं आप देख सकते हैं, अगर नहीं देखना चाहते हैं वो भी आपकी मर्ज़ी। तो ये है आ, मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे मेंबर्स, जो लोग एक्चुअली मेरे चैनल देखते हैं, उनके रिक्वेस्ट में मैं ये पार्ट कर रहा हूँ। कुछ दिनों से वो मुझे पूछ रहे हैं कि आपके बारे में कुछ videos चल रहे हैं, कुछ instagram पोस्ट चल रहे हैं, आप उसके बारे में कुछ बताएं। तो फर्स्ट तो मैं नहीं कहना चाहता था कुछ भी नहीं, आ, उसका कारण दो है। फर्स्ट चीज़ ये कि मैं समझता हूँ मेरे चैनल में जो व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स, मेंबर्स हैं वो तो या मैं जिस तरह सोचता हूँ, मेरा इंटेलेक्चुअल लेवल जहाँ पे है उतना है, या फिर उससे ज़्यादा है, मतलब वो मुझसे तेज़ सोचते हैं या फिर मेरे लेवल में सोचते हैं, तभी जाके वो ये चैनल पसंद करते हैं। तो इसलिए मुझे लगता नहीं था कि मुझे कोई एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा या फिर उसके बारे में कुछ बात करना पड़ेगा।
और दूसरी चीज़ ये है कि ये सो जो सारे वीडियोस या फिर इंस्टाग्राम पोस्ट चल रहे थे, उनका जो जो वैल्यू सिस्टम है वो आप देखने में, या उसका जो क्वालिटी ऑफ मटेरियल है, जो भाषा वहाँ पे प्रयोग किया गया है, जो एंगल दिया गया है, जिस तरह से प्रेजेंट किया गया है, उस जगह पे मैं खुद को ड्रैग करके नीचे नहीं ला सकता। इसलिए मैं किसी चीज़ का रिस्पॉन्स वैसे बना नहीं सकता। और देखिए, किसी चीज़ ऐसे चीज़ों का रिस्पॉन्स बनाने से क्या होता है, आपको मालूम पड़ेगा, आप पूरा देख लीजिए वीडियो, तो वहाँ पे उनको ज़्यादा अटेंशन मिलता है, जो मुझे लगता नहीं मुझे देना चाहिए। और जैसे मैंने पहले कहा, मैं जिस वैल्यू सिस्टम को लेके छोटे उम्र से बड़ा हुआ हूँ, जो मेरे पेरेंट्स जो गाइडेंस मुझे दिए हैं, जो वैल्यू सिस्टम मुझमें सीड किए हैं, वो मुझे अलाउ नहीं करता वैसे भाषा का प्रयोग करना और या फिर वैसा भाषा किसी ने प्रयोग किया है तो उसके साथ इंटरेक्ट करना। इसीलिए मैं मेनली रिएक्शन नहीं दे रहा था और ये भी कोई रिएक्शन नहीं है, ये एक डिस्कशन है। और उसको आ, मैं इस तरह से प्रेजेंट करना चाहता हूँ कि ये हो सकता है बहुत लोग नहीं समझे, पर मैं प्रिटी श्योर हूँ कि मेरे चैनल में, जैसे मैंने कहा, जो व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स और मेंबर्स हैं वो ज़रूर समझेंगे और वो ज़रूर इसका क्वालिटी ऑफ मटेरियल समझेंगे कि मैं क्या आपको दे रहा हूँ। मैं कोई भी वीडियो बनाऊँगा तो उसका क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट जो मैं आपको दे रहा हूँ उसके बारे में मैं सोचता हूँ। तो यहाँ पे भी वो करके ही आपको बताते हैं। तो फर्स्ट थिंग, ये समझने के लिए हमको सोचना पड़ेगा कुछ नेचर्स के लॉज और ह्यूमन के कुछ ऑपरेशनल लॉज, उस तरह से मैं बताना चाहता हूँ। तो फर्स्ट थिंग, तो वो समझने के लिए देखिए, नेचर हमेशा काम करता है बैलेंस के ऊपर और Causality के ऊपर। Causality मतलब कॉज एंड इफेक्ट। अगर कुछ आप कर रहे हो वो है कॉज और उसका इफेक्ट कहीं और होता है, तो ये हमेशा होता है नेचर में। और ये नेचर क्या करता है, हमेशा इक्विलिब्रियम बैलेंस बनाता है, डार्कनेस के साथ लाइट का, ट्रूथ के साथ फॉल्स का, ये सब। और ह्यूमन नेचर भी समझना ज़रूरी है। ह्यूमन नेचर है, हम अगर खुद को समझे और बहुत सिंपल सी भाषा में खुद को बताए कि हम क्या है, तो हम है हमारा ब्रेन, और हमारा ब्रेन है एक Problem solving machine. तो हमारे पास प्रॉब्लम आता है और मैथमेटिकल टर्म में problem is just like any equation जिसको आप सॉल्व करोगे लेफ्ट और राइट, तो हमारा ब्रेन उसको सॉल्व करता है। अभी ये क्यों बता रहा हूँ आपको समझ में आएगा, आप मैं कोशिश कर रहा हूँ मेरे मेरे हिसाब से समझाने के लिए। जैसे मैंने कहा, मैं वैसे भाषा का प्रयोग नहीं कर सकता और मुझे लगता नहीं उसके प्रयोग का ज़रूरत है, अच्छी तरह से समझना ज़रूरी है। दूसरी ह्यूमन नेचर है वो है लीस्ट एफर्ट पाथ हमेशा मेंटेन करना। इसीलिए आप देखोगे जब कोई जिम जाता है या फिर मैं जैसे, अगर लोग मुझे पूछते हैं तुम वेट लॉस कर लो या फिर करो, देखिए मेरा बहुत सारे जैसे जिम करना एक अभी लाइफस्टाइल जैसा है मेरा, थोड़ा प्रॉब्लम है, उतना टाइम नहीं मिलता। उसके साथ साथ और एक चीज़ मैं हमेशा कहता हूँ और मैं मानता भी हूँ कि फ़ूड, अगर मैं फ़ूड को थोड़ा और कंट्रोल कर सकता हूँ तो और भी बेहतरीन रिजल्ट मुझे मिलेगा। यह सबके लिए लागू होता है क्योंकि हम लोग ना लीस्ट एफर्ट पाथ में जाना चाहते हैं, इसलिए लोग फैट बर्निंग यूज़ करते हैं, लोग आपका इंजेक्शन वगैरह यूज़ करते हैं, तो फिर लीस्ट एफर्ट पाथ में वो जाए। ब्रेन हमें गाइड ही करता है उस तरह से, ब्रेन हमें रिस्क लेने के लिए बोलता नहीं है। तो ये सारे प्रिंसिपल्स मुझे बताना ज़रूरी लगा ये वीडियो करने से पहले। तो अभी कहते हैं कॉज एंड इफेक्ट। तो कॉज क्या था? तो कॉज है कि मैं ट्रांसपेरेंसी लाना चाहता हूँ इस इंडस्ट्री में, जहाँ पे फेक रिव्यूज़ होते हैं, कुछ ही किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर जैसे बुलिंग होता है, मतलब उसके बारे में गलत information, baseless information, backingless information ये सब दिया जाता है। तो उसके हिसाब से मैं मेरा हमेशा कोशिश रहा है कि भाई फर्स्ट तो इंडियन का जो अच्छे प्रोडक्ट्स हैं इंडिया में, वो जो भी हो बिंदास उसको लोगों के सामने लाओ और ऐसे लाओ कि लोग क्वेश्चन करें और समझे। ऐसा नहीं कि कुछ भी मैं बोल दूं उसको समझे। मैं हमेशा कहता हूं आप क्वेश्चन करो। तो ट्रांसपेरेंसी इस चैनल का एक मेन मोटो है। इसीलिए मेरा जो रियल टॉक है वो भी वैसा है कि ट्रांसपेरेंसी लाना, कंपनी के लोग आएंगे, वो बात करेंगे, जितना हो सके उनसे वो एड्रेस करेंगे आपकी क्वेरी, ताकि आपको कोई ना ऐसे ना बोल पाए कि नहीं मैं कंपनी से बात किया था, उसने मुझे ऐसा किया है, कोई प्रूफ तो है नहीं। इसलिए तो ये सब ठीक चल रहा था, पर मेन जो कॉज हो गया जिसका इफेक्ट में आप वो सब वीडियोस एंड पोस्ट देख रहे हैं, वो है ये कि मैं अचानक पकड़ लिया साम्स को, एक पर्टिकुलर ब्रांड के साम्स को, जो कि बहुत अच्छा खासा पैसा दे के मार्केट में अपना रेपुटेशन बना रहा है, और उसके अगेंस्ट बहुत सारे लीगैलिटीज़ हैं जिसको मैं एक्सपोज कर रहा था, जैसे कि उसको F S S I number कैसे मिल गया, फिर मैंने उसका लैब टेस्ट करवाया, कैसे किया, उसका वीडियो आएगा, ऐसा नहीं मैंने नहीं किया, और मैं लॉजिकली मैथमेटिकली प्रूव करूँगा कि वो फेक साम है। तो ये सब जब मैं करने लगा तो ऑब्वियसली एक रिपरकशन आएगा, तब जाके उसका इफेक्ट बना ये सारे वीडियोस और पोस्ट्स। um, अभी मैंने जो आपको कहा कि हमारा ब्रेन Problem solving machine है, तो कॉज एंड इफेक्ट आ गया। तो कॉज था मेरा ये साम्स को पकड़ना, और इफेक्ट था कि किसी तरह से जो ब्रेन है, जो लोग ये कर रहे हैं, उनका ब्रेन का प्रोसेसिंग था कि एक प्रॉब्लम है, वो है अंकुर, उसको सॉल्व करो। आ, तो Equation के एक साइड में मैं हूँ और Equation के एक साइड में ये सारे लोग हैं, या फिर जो भी आपको मीडिया मिल रहा है ये। और मैं इसीलिए कहा कि Problem solving machine मतलब प्रॉब्लम एक Equation होता है जिसका लेफ्ट और राइट हमेशा बैलेंस होता है। मैंने इन Equation नहीं कहा, Equation कहा। तो अगर यहाँ पे ट्रुथ है लेफ्ट में तो राइट में फॉल्स होगा इक्वल क्वांटिटी का। तो क्या आप अगर ट्रुथ और फॉल्स को नेगेट करेंगे तो आपको ज़ीरो मिलेगा। यह है नेचर का लॉ, ठीक है। और ब्रेन भी उसी तरह से सॉल्व करता है, पर हमेशा ऐसा होता नहीं। क्यों? अगर मैं पूरा का पूरा ट्रुथ हूँ, अगर मैं सही हूँ, तो मुझे प्रूफ कर, मुझे गलत प्रूफ करने के लिए जो जो कंटेंट बनाए हैं, या तो वो सारे गलत हैं, वो फॉल्स हैं, या फिर मैं फॉल्स हूँ, वो सारे सही हैं। ये आइडियल सिचुएशन है, राइट। और अगर आप देखें कि पर मैंने जैसे कहा ये हमेशा सही नहीं है। क्यों? अब बहुत लोग पहले होता था ज़्यादा, अभी कम हो गया है, पर अब मैजिक शो देखे हो, मैजिक शो में रियलिटी को डिफाइन करके कुछ चीज़ें किया जाता है। जैसे बॉल वैनिश हो गया, कॉइन वैनिश हो गया, मेरे पॉकेट में पैसा अंदर गया, आपके पॉकेट से निकला, ट्रेन गायब हो गया बीच से। तो ये नेचर के जो लॉज होते हैं, जो इक्वेशंस होते हैं, उसको वायलेट करते हैं। तो ये क्या सही में होता है? नहीं। ये होने के लिए मैजिशियन जो चीज़ का इस्तेमाल करता है और हर एक मैजिशियन करता है, उसको कहा जाता है Diversion. Diversion ये और एक कीवर्ड है जो आपको जानना है। Diversion होता है कोई भी Equation को अगर आप मतलब किसी दूसरे तरीके से मिला दोगे, मतलब आप उस Equation को नॉर्मली सॉल्व नहीं कर सकते, मतलब आप ये प्रूव नहीं कर सकते कि मैं गलत हूँ, तो आपको चाहिए Diversion. तो ये Diversion क्या करेगा, आपका जो फॉल्स है उसको एक इल्यूजन देगा ट्रूथ होने का। तो आपके साइड में पूरा का पूरा अगर फॉल्स हो, मतलब गलत इन्फॉर्मेशन हो, आप मिसगाइड कर रहे हैं, तो मेरा जो ट्रूथ है उसको ओवरकम करने के लिए आपको उतना ज़्यादा Diversion डालना पड़ेगा। तो ये Diversion कैसे आते हैं और मैं क्यों उसको Diversion कह रहा हूँ, ये भी आपको बताऊंगा। देखिए, Diversion आता है इन टर्म्स ऑफ जो चीज़ को मैं फोकस करना चाहता हूँ, जो एक्चुअल चीज़ है, उससे लोगों का ध्यान हटाने के लिए। मतलब मेरे हाथ में एक्चुअली कॉइन है, मैं कॉइन को हाथ के पीछे छुपाऊंगा, पर मैं आपको दिखाऊंगा मेरा दूसरा हाथ। इसको Diversion कहते हैं। तो यहाँ पे Diversion है बहुत बड़े-बड़े लोगों का नाम लेना, ये कहना कि मैं सारे चीज़ों को गलत बोलता हूँ, ये कहना कि एक पर्टिकुलर ब्रांड है, ऑफकोर्स मैं ऐसा वीडियो बना रहा हूँ, मैं उसका नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं उसका नाम योर प्रोटीन बता रहा हूँ, आपको समझ में आया होगा क्या बात आ रहा हूँ। तो मैं योर प्रोटीन को गलत बोलता हूँ बोलता हूँ। ये कहना कि एक पर्टिकुलर ब्रांड है, ऑफकोर्स मैं ऐसा वीडियो बना रहा हूँ, मैं उसका नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं उसका नाम योर प्रोटीन बता रहा हूँ, आपको समझ में आया होगा क्या बात आ रहा हूँ। तो मैं योर प्रोटीन को गलत बोलता हूँ, मैं फूड कलर अच्छा नहीं लगता है मुझे, मैं बोलता हूँ सारे चीज़ गलत है, वे प्रोटीन में प्रिजर्वेटिव डालना गलत है, ये मैंने ही बोला था। हाँ जी, मैं बोला था, उसके लिए मुझे लीगल नोटिस मिला था, मैं प्राउड हूँ उसके लिए, तो इसमें गलती क्या है? तो ये सब चीज़, और फिर कुछ कुछ बड़े पर्सनालिटीज़ के नाम लेना लेके, तो इसमें Diversion क्यों है बड़े पर्सनालिटीज़ के नाम लेना? क्योंकि वहाँ का जो क्राउड है, जो लोग उनको पसंद करते हैं ना, वो बिना सोचे समझे जज कर लेंगे कि नहीं, इसके बा-, इन लोगों के बारे में ही इसने गलत बोला है तो ये बंदा तो गलत है, जाओ इसको गलत बोलो। तो ये होता है Diversion. तो मैं क्यों इसको Diversion बोल रहा हूँ? क्योंकि सच है साम्स इंडिया में जो साम्स बिक रहे हैं, जो पर्टिकुलर ब्रांड का, वो गलत है। उसका लीगलिटी से चालू करके उसका प्रोडक्ट सारे चीज़ गलत है, वो फेक प्रोडक्ट है।
मैं जो मतलब सही तरह से बता रहा हूँ वो है, पर उसको लेके जो लोग ये वीडियोस वगैरह कर रहे हैं ना, तो देखिए ये या फिर कोई भी स्पॉन्सर्ड वगैरह अगर वे प्रोटीन का हो किसी चीज़ का हो वीडियो करे और वो खुलेआम बोले, कोई गलती नहीं है उसमें, पर उसमें रोज़गार उतना नहीं होता है। पर अगर आप दस रुपये का चीज़ या फिर चॉक डस्ट तीन हज़ार, चार हज़ार, डेढ़ हज़ार रुपये में बेचोगे तब जाके प्रॉफिट का बात बनता है। तो इनका एक्चुअल बिजनेस होता है वो। और अगर आप देखोगे, आपको मालूम पड़ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, तो जैसे इंजेक्शन्स हो गया, ऐसे फेक साम्स हो गया वगैरह, ये सब चीज़ें बच्चों को किसी को भी बेचना, दूसरे तरीके से उसको प्रमोट करना, ये होता है एक्चुअल बिजनेस। और वो लाखों का बिजनेस है। एक्चुअल बिजनेस तो करोड़ों का है, पर इन लोगों को कुछ लाख मिल जाता है। आ, तो मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं बोल नहीं रहा हूँ नहीं इसको इतना मिला है उसको उतना मिला है, नहीं देखिए नहीं ऐसे नहीं, ऐसे नहीं किया जाता, पर यह है बिजनेस। तो यह है ट्रुथ और यह है Diversion. तो आपका, आपके पास क्वेश्चन है कि मैं जैसे हमेशा इनकरेज करता हूँ कि आप कैसे सोचोगे कि मैं जिसको Diversion बोल रहा हूँ वही Diversion है, वो सच नहीं है, और वो जो बोल रहे हैं वो Diversion है, आपको भी तो जज करना है। तो देखिए इसलिए कि आपके सामने Diversion था कि मैं अपने वेब सारे वीडियो के नीचे जो स्पॉन्सर्ड वीडियोस हैं, जो मतलब बोला गया है स्पॉन्सर्ड वीडियो है, उस, उसके नीचे उस कंपनी का मैं वेबसाइट का एड्रेस देता हूँ। तो ये आम, <laughs> कहा गया है कि कंपनी का एक रिक्वायरमेंट होता है, तो और वो दिखा के कुछ कुछ वेबसाइट और कुछ कुछ वीडियोस के नीचे दिखा गया कि ये ये है, ठीक है। तो ये एक चीज़ है। दूसरी चीज़, आ, कुछ लोगों के बारे में कहा गया है कि मैं उनके बारे में गलत कहता हूँ, और फिर गुरुमान जी के बारे में तो मैं बहुत कहा उनका प्रोडक्ट एकदम ख़राब है, ये सब कहता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया सारे मेरे ख्याल से, और मैं ख्याल नहीं विश्वास है, डिस्ट्रैक्शन। तो मैं अभी मुझे प्रूफ करना है ये डिस्ट्रैक्शन है, तभी जाके ना Equation सॉल्व होगा। तो देखिए क्यों डिस्ट्रैक्शन है, क्योंकि अगर आप देखेंगे वेबसाइट एड्रेस देना, तो मेरा आज मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, मैं बहुत दिन पहले से वीडियो बना रहा हूँ और तब मैं इंग्लिश में वीडियो बनाता था। तो आप पुराने मेरे कुछ वीडियो देखिएगा, जैसे मेरा फर्स्ट मसल ब्लेस का वीडियो बहुत गाली मिला था मुझे, क्योंकि मुझे मसल ब्लेस का प्रोडक्ट तो अच्छा नहीं लगता था। उसमें मैं मसल ब्लेस का एड्रेस दिया हूँ, वेबसाइट एड्रेस। हाँ, फिर उसके बाद मैं ऑन का प्रोडक्ट रिव्यू किया हूँ, कुछ अमाइनो एनर्जी करके, या फिर कुछ और भी, उनमें ऑन का एड्रेस है। बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं जिसमें एड्रेस होता है वेबसाइट का, और बहुत में मैं भूल जाता हूँ देना। तो ये क्यों होता है, दो रीज़न में मैं बताना चाहता हूँ लोगों को कहाँ से मिलता है प्रोडक्ट अगर आप amazon वगैरह से नहीं लोगे। दूसरा, उस वेबसाइट में जाएंगे तो आप उस कंपनी के बारे में और भी कुछ चीज़ें आपको जानने को मिलेगा।
और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट, वेबसाइट देने में क्रॉस लिंकिंग बनता है, तो आपका जो वीडियो होता है उसका SEO, search engine optimisation, वो बढ़ जाता है। इसलिए अभी तो मैं हर वीडियो में देता हूँ। और अगर वो आपको लगता है कि वेबसाइट एड्रेस देना एक रिक्वायरमेंट है पेड वीडियो का, तो ऑफ कोर्स मेरा जब 200-300 सब्सक्राइबर्स थे तो ऑप्टिमम न्यूट्रिशन ने सोचा मुझे ढेर सारा पैसा देगा, तो इसीलिए उसका एड्रेस भी मैं डाला। और अभी रिसेंट जो मैंने वीडियो बनाया गुरुमान जी का, उसमें मैं लिख दिया हूँ उनका वेबसाइट का एड्रेस, प्रोडक्ट का लिंक दिया हूँ, एग्जैक्ट कहाँ से प्रोडक्ट मिलेगा, तो उनको भी जाके पूछ लीजिए उतने कितने <laughs> रुपए दिए हैं मुझे। तो मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ, देखिए ये मतलब आप ऑफ कोर्स मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स इस चीज़ों में विश्वास नहीं करेंगे, क्योंकि जैसे मैंने कहा उनका, अम, उनका इंटेलेक्ट लेवल बहुत सुंदर जगह पे है, मेरी जगह पे मेरे से ज़्यादा है, बहुत लोगों का मेरे से ज़्यादा है एक्चुअली, तो उनके लिए मेरा जस्टिफिकेशन देने का ज़रूरत है ही नहीं। पर फिर भी जो लोग क्वेश्चन करते हैं, क्योंकि मन में एक बन जाता है ना, तो इसलिए मैं बताता हूँ। तो इसलिए ये Diversion है, क्योंकि वेबसाइट एड्रेस किसी, किसी भी चीज़ में, जैसे मैं अपना जो रिसर्च वाले वीडियो होते हैं उसमें एन सी बी आई का वेबसाइट एड्रेस देता हूँ, तो इसका मतलब ये थोड़ी है एन सी बी आई आके मुझे पैसा देगा, और क्यों देगा, ठीक है। तो ये हो गया। देखिए बस एक साइड टॉक कर रहा हूँ, मैं उतने पेड videos वालों से बात नहीं किया, मतलब पेड जो रिव्यूज़ होते हैं, ऐसा नहीं कि वो गलत है, आ, पर जितना मुझे मेल में मालूम पड़ा है उसका क्राइटेरिया सिंपल होता है। आप प्रोडक्ट के बारे में ख़राब बोल नहीं सकते, और बोलेंगे भी तो कुछ बेकार चीज़ बोलिए जिसका मतलब नहीं होता है, और उनसे रिव्यू करवाना पड़ता है वीडियो पब्लिश करने से पहले, क्योंकि अगर गलती से भी आप कुछ कह दिए जो कंपनी के अगेंस्ट जा सकता है तो वो आपको बोलेंगे उसको हटाने के लिए, ऐसा होता है उनका क्लॉज। तो मेल में जो एक दो कंपनी लिखे थे उनसे मुझे मालूम पड़ा है, फ़ोन में तो खैर बात नहीं हुआ है इस तरह से, तो मैं नहीं बोल पाऊँगा, पर इसीलिए यह है Diversion. अभी बाकी का Diversion के बारे में बात करते हैं। जैसे देखिए बहुत बहुत पर्सनैलिटीज़ के बारे में बात हुआ, हाँ, फिर ऑप्टिमम न्यूट्रिशन मैं उसको अच्छा बोलता हूँ, योर प्रोटीन का कलर, सोडियम बेंजोइड वगैरह, वो ही, और दूसरा प्रोडक्ट का। तो मेरा एक सीरीज़ चल रहा है रियल टॉक, वो आप देखे होंगे, उसमें मैं ऑफ कोर्स ये थोड़ा डिफरेंट है वीडियो ना, मैं उसमें नाम नहीं लूँगा कौन, पर आपको मालूम है जो जो देखे हैं कि एक इंडस्ट्री से आए हैं बहुत बड़े पर्सनालिटी जो आके ये बोले हैं कि वो जो वीडियो में जो नाम लिए गए थे ना, उनमें से दो नाम लिए हैं वो, और बोले हैं they are doing really good, वो लोग ड्रग फ्री इंडिया का प्रमोट कर रहे हैं, वो ड्रग के बारे में बात नहीं करते, वो बोलते हैं नेचुरल बॉडी बिल्डिंग करो। तो अगर मैं इन लोगों के अगेंस्ट हमेशा नेगेटिव ही बोलूँगा तो मेरा वीडियो है, मैं तो वो एक छोटा सा सेक्शन एडिट करके हटा दूंगा ना, ये तो एडिटेड वीडियो है, ये तो लाइव वीडियो नहीं होता है ना। पर मैंने वो रखा क्योंकि मुझे ट्रांसपेरेंसी बनाना है, मैं क्या बोल रहा हूँ वो नहीं। दूसरी चीज़, अगर आप देखोगे उसी वीडियो में या उसके पार्ट वन में उन्होंने ऑप्टिमम अल्टीमेट न्यूट्रिशन के बारे में कुछ बोला। और ये बोले कि ये जो अफवाहें हैं, फेक मिलता है, ये सब गलत है। तो वो मेरे बात के फेवर में है, मैं भी बोलता हूँ ये फेक है, फेक बात गलत है, एक्चुअली सही चीज़ मिलता है। पर उन्होंने ये भी बोला कि प्रोटीन कंटेंट उसमें कम आता है तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा आप लोग। अगर आप सोचो, अगर मैं आपको गलत बोलूँ, अगर मैं आपको गलत प्रोडक्ट की तरफ ले जाऊँ तो मेरा फिर से रहेगा ना मैं उतना सा सेक्शन हटा दूँ, क्योंकि इंडस्ट्री एक्सपर्ट बोल रहे हैं, आप तो सुन के डर जाएंगे नहीं। पर मैंने उसको रखा क्योंकि ट्रुथ या स्टेटमेंट चारों तरफ से आना चाहिए। और मैं अपना जो amino acid profile ultimate nutrition pro star का किया था, जो बहुत लोग देखे ही नहीं, बस कमेंट करते हैं, देखे ही नहीं उन्होंने, वो उसमें मैंने क्लियरली बताया था हाँ इसका प्रोटीन कंटेंट कम आता है, पर जिस तरह से कुछ लोग इसको बुली करने के लिए प्रोडक्ट को मार्केट से हटाने के लिए बोले हैं उतना कम नहीं आता है कि इसमें पंद्रह परसेंट प्रोटीन नहीं है, इसमें तीस परसेंट प्रोटीन नहीं है। एटी टू के जगह के कभी पे आपको सेवेंटी फाइव मिल जाता है, कभी सेवेंटी वन मिल जाता है, पर एटी टू ड्राई बेसिस में है, तो बेसिकली भी आपको सेवेंटी एट सेवेंटी नाइन मिलना चाहिए था, वहाँ पे सेवेंटी फाइव का भी मिलता है, सेवेंटी वन ऐसा ऐसा मिलता है। तो मैं ना ऐसा नहीं कि मेरा सेक्शन हमेशा रख रहा हूँ और कोई भी और कह रहा है उसको हटा रहा हूँ। इंडस्ट्री एक्सपर्ट बोले थे प्रोटीन कम है तो कम है, मैं बताया वो हटाया नहीं। पर ये गलत है बोलना कि बहुत कम है पंद्रह परसेंट तीस परसेंट अपने पर्सनल गेन्स के लिए कि एक दूसरा प्रोटीन कंपनी का प्रोडक्ट ज़्यादा बिक जाए, राइट। तो इसलिए ये भी Diversion है। अभी आता हूँ गुरुमान जी के बारे में। मैं मतलब उसके बारे में बहुत उल्टा सीधा बोलता हूँ ऐसा लोग, देखिए नहीं, मैं प्रोडक्ट के बारे में बोलता हूँ। प्रोडक्ट जब मुझे अच्छा लगता है मैं रिव्यूअर हूँ, मैं अच्छा बोलता हूँ। जब मुझे बुरा लगता है मैं बुरा बोलता हूँ। अगर आप मेरा लेटेस्ट वीडियो देखेंगे, प्रोडक्ट अच्छा है, उसका कस्टमर सर्विस अच्छा हो गया, उसका सारी चीज़ें मुझे अच्छी लगी एक्चुअली, तो मैंने अच्छा बोला। तो मुझे अच्छा नहीं लगा वो भी मैं पेश किया अपने तरीके से कि इसका प्राइस थोड़ा कम होना चाहिए। आप देखिए वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो, और उसका अगर आप इंट्रो देखोगे तो उसका इंट्रो देख के तो कोई मुझे ये नहीं बोल रहा है कि जी एम न्यूट्रिशन ने मुझे पैसा दिया है, क्योंकि उसका इंट्रो मैंने स्पेसिफिकली बनाया है कि प्रोडक्ट अच्छा है, उसके लिए अच्छा सा एक इंट्रो बनाओ। वो इंट्रो बनाने में मुझे तीन घंटा लगा। तो कोई भी बोल सकता है ना तीन घंटा का इंट्रो बना रहा है, कंपनी तो पैसा दिया है, तो आप पूछ लीजिए जाके ना उन लोगों ने पैसा दिया है कि नहीं, राइट। तो आप एक बार कहोगे कि मैं उनको गाली देता हूँ और फिर बोलोगे वही आके मुझे पैसा देता है, ये तो <laughs> ये क्या है, फिक्स कीजिए ना अपना माइंड आप लोग, ठीक है। तो इस तरह से जो मुझे लगता है और मैं कॉन्फिडेंट हूँ और आपको समझाने का कोशिश कर रहा हूँ कि जो अभी तक समझे नहीं है कि ये सारे डाइवर्शंस हैं, और ये डाइवर्शंस है उस Equation को बैलेंस करने के लिए जो बैलेंस आप कर नहीं सकते, क्योंकि आप मुझे फॉल्स प्रमाणित करना चाहते हो। और अभी भी मैं देखता हूँ मेरा जो रियल टॉक सीरीज़ है उसमें जितना कंपनी को लाने का कोशिश कर रहा हूँ मैं, उतना ज़्यादा नेगेटिव कुछ कुछ लोग अपना फेक अकाउंट बना के कमेंट्स कर रहे हैं।
अभी आपको बताता हूँ, अगर मैं इनसे पैसा लेता तो इनका वैल्यू और मेरा कनेक्शन जो होता ना, वो कनेक्शन ओनली पैसे का होता। मतलब ये बंदा रिव्यू करता है, इसको पैसा दो तो ये रिव्यू करेगा, उसमें गलती नहीं है, पर रिलेशन उतना तक रहता। मैं इस सारे कंपनी के साथ बात करता हूँ ऑलमोस्ट एवरी वीक, कभी कभी मल्टीपल टाइम्स अ डे। मुझे कभी टाइम नहीं मिलता है, कभी उनको टाइम नहीं मिलता है। और हम बहुत सही जगह पे बात करते हैं कि इंडिया में इस इंडस्ट्री को कैसे अच्छा किया जा सकता है, किसी प्रोडक्ट को ले, के लेवल को कैसे बेहतरीन किया जा सकता है, ट्रांसपेरेंसी कैसे ला सकता है। कभी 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 कोई पूछते हैं कि मेरा इस प्रोडक्ट में आप क्या सोचते हो, क्या नेक्स्ट लेवल में ला सकता हूँ, मैं बता सकता हूँ। तो मैं अपना जो भी आज तक का एक्सपीरियंस है मैं शेयर करता हूँ। और उसके लिए भी बहुत कंपनी मुझे बोले हैं आप एक कंसल्टेंसी चार्ज लो, मेरे पास मेल भी है दैट आप हमें, हाँ, हमारा लेवल थोड़ा एक बार रिव्यू कर दो, हमारा नया प्रोडक्ट आ रहा है, और उसके लिए आप कंसल्टेंसी चार्ज ले लो, कोई रिव्यू नहीं करना है आपको, आप हमें रिव्यू करके बोल दो लेवल ठीक है कि नहीं। वो पैसा देने के लिए राज़ी थे, मैं वो पैसा भी नहीं लिया। क्यों? क्योंकि अभी ना मैं बस प्लेटफॉर्म बना रहा हूँ। और आपको लगेगा क्यों तुम भाई दान कर रहे हो क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, मुझे जितना मालूम है फिनेंस के बारे में और यूट्यूब के बारे में, अगर मेरा चैनल थोड़ा अच्छा जगह ग्रो करे, 500,000 सब्सक्राइबर्स, थोड़ा अच्छा खासा व्यू, तो मुझे ऐसे कंपनी से पैसा लेने का ज़रूरत है नहीं। एडसेंस जो होता है और ये एफिलिएट लिंक amazon का होता है, उससे मेरे लैब टेस्ट का खर्चा भी हो जाएगा और मेरे सेटिस्फैक्शन के लिए कुछ मेरा इनकम टाइप भी चीज़ आ सकता है। ये मैं झूठ नहीं बोलूँगा आपको, ऐसा नहीं कि मैं, मेरा भी एक गोल है कि इससे भी मेरा कुछ इनकम है, पर लोगों को आ, मतलब उनका फ़ायदा उठा के नहीं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, हमेशा कभी गलत नहीं सोचिए। बहुत लोग अच्छी तरह से रिव्यू करते हैं, करते हैं, बोल देते हैं कि मैं प्रमोट कर रहा हूँ, ये प्रमोटेड वीडियो है। गलत क्या है, उनको लगा ये प्रोडक्ट अच्छा है, प्रमोट बोल रहे हैं, फिर करते हैं, तो उसमें गलती नहीं है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ प्रमोशन गलत है, प्रमोशन के अगेंस्ट मैं वीडियो बना रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ कि मेरा या किसी का भी वीडियो देख के ना आप ऐसे उतावले मत होइए। मुझे फिर से मैं बता रहा हूँ, मेरे सब्सक्राइबर्स, व्यूअर्स, मेंबर्स नहीं होंगे उतावले, मुझे मालूम है, पर जो होते हैं वो मत होइए। आप सोचिए थोड़ा, आप थोड़ा दिमाग लगाइए, क्योंकि आप इंसान हो। हम नेचुरली मस्कुलर डेवलपमेंट में एनिमल वर्ल्ड में सबसे कम है, पर हम ब्रेन डेवलपमेंट में सबसे ज़्यादा है, वो हमें इंसान बनाता है। तो आप अपने दिमाग से सोचिए। अभी लास्ट चीज़ जो कह के मैं ये वीडियो को ख़त्म करूँगा वो ये है कि देखिए, जब ये हो रहा था ना ये सारा चीज़, तो कुछ लोग शायद <laughs> भावनाओं में बह के या कुछ रीज़न में कुछ पोस्ट वगैरह किए, तो मैं डायरेक्टली मुझे मालूम नहीं था, मेरे व्यूअर्स ने मुझे बताया, और वो थोड़ा हर्टफुल था। हर्टफुल किस लिए था? पर्सनल लेवल में नहीं, वैसे वो पोस्ट्स कुछ पर्सनली थे, आ, पर पर्सनल लेवल में वो मुझे ख़राब नहीं लगा था। मुझे ख़राब लगा था किस लिए वो भी बताता हूँ। जैसे वो पोस्ट कुछ इस, इस डायरेक्शन में थे कि ये भाई साहब जो आ, सारे चीज़ों को गलत बोलते हैं, इसमें ख़तरा है उसमें ख़तरा है, अफवाह फैलाते हैं। तो वो आ, मेरे डॉग की तरह, मतलब कुत्ते की तरह भी, मेरा कुत्ता उससे ज़्यादा वर्कआउट कर लेता है। तो देखिए, अगर एक बच्चा है तो उसको ख़राब लगेगा आपके ऐसे कमेंट्स से, और मुझे नहीं लगा पर्सनल लेवल में, क्योंकि ये है कि मैं तो, मुझे मालूम है मैं क्यों नहीं वर्कआउट कर पा रहा हूँ और मुझे उसका कुछ एक्सक्यूज़ देने का ज़रूरत नहीं है। um, मैं ख़राब इसलिए मुझे लगा कि आप लोग जो हैं, जो ये कर रहे हैं, आप लोग एक्चुअली ट्रेनर्स हैं, राइट? तो जैसे पढ़ाई लिखाई के दुनिया में टीचर एक मेन भाग है उनका, एक एक पर्टिकुलर रोल टीचर निभाते हैं। अगर टीचर गलत है ना तो स्टूडेंट कभी अच्छा नहीं हो सकता। और सब कमज़ोर स्टूडेंट टीचर के पास आता है कि वो टीचर उसको मजबूत बनाए, तो टीचर का रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा होता है। वैसे ही फिटनेस के दुनिया में जो ट्रेनर्स होते हैं वो होते हैं टीचर्स। तो उसके पास स्टूडेंट्स जाते हैं जो उनको मालूम नहीं है सीखने। तो उसमें ऑफ कोर्स अगर कोई ओवरहेड है तभी तो जाए ना ट्रेन ट्रेनर के पास कि मुझे थोड़ा पतला बनाओ, मुझे थोड़ा हेल्प करो आप। तो ऐसा मुझे लगता है करना नहीं चाहिए, क्योंकि ये ये टाइप ऑफ स्टेटमेंट्स होता है बॉडी शेमिंग टाइप। तो उसमें क्या होता है, जो बच्चे हैं, जो लोग थोड़ा बहुत खुद को लेकर ज़्यादा कॉन्शियस हैं, वो क्या करेंगे, खुद के ऊपर और ज़्यादा डिटेस्टफुल फील करना चालू कर देंगे। वो लोग सोचेंगे नहीं, मतलब ये स्टेटमेंट दो तरीके से लेंगे लोग। एक तो लोग सोचेंगे कि नहीं, मेरा मेरा, मेरा शरीर के ऊपर मेरा जो अच्छा लगने का मोटिव है, जो मैं लाइकिंग योरसेल्फ बोलते हैं ना कि आप पहले खुद से प्यार करो, वो चीज़ धीरे धीरे चला जाएगा। और वो बहुत डेंजरस चीज़ है कि वो लोगों को, कुछ कुछ बच्चों को जो ओवरवेट हैं वगैरह, उनको ना सुसाइडल टेंडेंसी वगैरह ऐसे चीज़ों में धकेलता है, क्योंकि वो बुलिंग होता है ना, थोड़ा बहुत आप सोचोगे तो वो बुलिंग ही हो गया पब्लिक। और दूसरा, कुछ लोग ऐसे ट्रेनर्स के पास जाएंगे नहीं। जैसे आप देखो ना टीचर्स, जो टीचर्स थोड़ा धीरे से समझा के अच्छे से आपको समझाता है, तो या तो उनको समझ में बहुत सही से आता है और वो स्टूडेंट का प्रॉब्लम समझने में रेडी है। और कुछ होता है ना, बोलता है ये बे, अरे तुम्हारा दिमाग कहाँ है, तुम गधे हो, तुम ये हो वो हो, ऐसे। तो उसके टीचर्स के पास कोई जाता नहीं है, मैं भी खुद भी नहीं जाऊँगा। तो मैं कहूँगा अगर आप लोग ट्रेनर हैं ना तो आप ये ज़रूर समझें, और मैं अपना बात नहीं बोल रहा हूँ, ये मेरे बहुत व्यूअर्स हैं जो ट्रेनर्स हैं और उनसे मेरा बात भी होता है, फ़ोन में हो, इंस्टा में हो, और वो भी उसी तरह से अपने ट्रेनीज़ को पकड़ते हैं कि पहले उनके सेंटिमेंट्स को समझना। और एक चीज़ देना को कोई अगर मतलब ओवरवेट है ना तो वो उसका बहुत सेंटिमेंटल जगह होता है, वो बहुत लूज़ पॉइंट होता है उसका, मतलब सॉफ्ट पॉइंट होता है, तो उसको हर्ट ना किया जाए, रादर उसके ऊपर कैपिटलाइज किया जाए कि नहीं ठीक है भाई, ओवरवेट है कोई टेंशन नहीं है, यू लव योरसेल्फ, मैं आपको बेहतरीन बनाऊंगा और बेहतर बनाऊंगा, आप बेहतर हो पर आप और बेहतर बनाऊंगा, ये अप्रोच होना चाहिए। और ये अप्रोच बहुत ट्रेनर्स के हैं।
तो मुझे लगता है आप लोग थोड़ा सोचिए, क्योंकि क्या है, ऑफ कोर्स आप लोगों को कुछ चीज़ मेरा अच्छा लग सकता है, कुछ नहीं लग सकता है, पर ऐसा बोलना एज ए ट्रेनर गलत है। फिर भी मैं कहूँगा, ये नहीं कह रहा हूँ कि ट्रेनिंग कैसे दिया जाता है, न्यूट्रिशन कैसा होता है, इसके बारे में आपको मैं ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि ट्रेनिंग कैसे दिया जाता है, न्यूट्रिशन कैसे दिया जाता है, न्यूट्रिशन एडवाइस कैसे दिया जाता है, ये सब चीज़ों में आप लोग हमसे बहुत बहुत ज़्यादा जानते हो, ठीक है। मेरे से बहुत आगे हो आप लोग, आप लोग इंडस्ट्री को शेप कर सकते हो, वो नहीं मैं आपको सिखा रहा हूँ, मैं आपको सिखा रहा हूँ कि शिक्षा दिया कैसे जाता है। ये वीडियो मुझे लगता है आपको अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, अपना स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। चलिए।